नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ चौदह महत्वपूर्ण टिप्स नियम शेयर करूंगी जो हर महिलाओं को जानना बहुत अधिक जरूरी है, जिससे हमारे जीवन के हर कार्य आसानी से कम समय में हम कैसे कर लेते हैं। तो ये टिप नंबर मेरा वन है कि वैसलीन जो है ये जो है ना बहुत अधिक कारगर है। जब आप अपने बालों में डाई लगाते हैं, कलर लगाते हैं, तो हमारे स्किन में पकड़ लेता है, हमारे स्किन के ऊपर लग जाता है, तो देखने में बहुत भद्दा लगता है, गंदा लगता है। तो जब कभी भी आपको मेहंदी लगाना है, डाई लगाना है, कलर लगाना है, हेयर कलर वगैरह, तो आप अपने फोरहेड पे चारों तरफ कानों के आसपास भी ये वैसलीन पहले लगा लीजिए, तब आप हेयर कलर लगाइए। देखिए आपको कहीं आपके फोरहेड पे दाग वगैरह नहीं लगेगा और बहुत आसानी से आप डाई लगा सकते हैं। टिप नंबर हमारा टू क्या है कि हम घर तो बनवा लेते हैं बहुत शौक से, और ये जैसे उस पर सनमाइका वगैरह लगा लेते हैं या पॉलिश वाली बहुत सारी चीज़ें, फर्नीचर वगैरह हमारे घर में हो जाते हैं, तो उसको साफ़ करना भी, मतलब चमकीला शाइनिंग रखना भी एक बहुत बड़ा टास्क हो जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करनी है कि किसी भी प्रकार का नारियल तेल एक कपड़े पर लेकर उसका साइन बरकरार रखने के लिए थोड़ा सा, बहुत अधिक नहीं, थोड़ा सा एक कॉटन के कपड़े पे, सूती के कपड़े पे आप लगाकर और इस प्रकार के फर्नीचर को आप साइन बरकरार रख सकते हैं। फर्नीचर के ऊपर थोड़ा सा आप रगड़ सकते हैं तो साफ रहेगा। टिप नंबर थ्री हमारा क्या है, तो देखिए जब कभी भी आप किचन में कार्य कर रही हैं ना, तो एक प्लेट या थाली आपको ज़रूर रखनी चाहिए। जैसे डस्ट और कचरा को ना कलेक्ट करने के लिए जितने छिलके वगैरह हैं एक थाली में आप फटाफट काम भी हो जाता है, हमारा सेल्फ भी गंदा नहीं होता है और हम सारे कूड़े कचड़े एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं। टिप नंबर हमारा फोर क्या है कि ये टमाटर जो है ना, तो हम महिलाएं चाहें तो इस प्रकार के चॉपर भी अपने घर में रख सकते हैं, या आप चाहें तो अगर आपके यहाँ चॉपर नहीं है, देखिए हर आदमी के घर हर चीज़ नहीं होता, तो आपको ग्रेवी वगैरह में ना जैसे इसके छिलके आते हैं तो बड़ा ख़राब लगते हैं, फिर उबाल कर और फिर छिलके निकालना बहुत मेहनत लगता है, बहुत बड़ा टास्क हो जाता है। तो आपको क्या करनी है कि गोल अगर टमाटर को घिसते हैं तो वो नहीं घिसता है अच्छे से, बीच से कट कर लीजिए और कद्दूकस से उसको कर लीजिए। एक दो टमाटर भी रहता है ना तो ग्रेवी थिक भी हो जाती है और छिलका जो है मुंह में नहीं आता, क्योंकि हर जेंट्स को ना छिलका पसंद नहीं आता भोजन में, तो और बच्चों को भी नहीं आता, तो इसलिए आप साफ़ करके प्यूरी बना लीजिए और तब आप ग्रेवी में इसको इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। और देख लीजिए जब हम मैगी वगैरह बनाते हैं ना, तो कभी कभी मैं जो है इसको चाउमीन के जैसा बनाती हूँ, इसमें सब्जी वगैरह डाल कर बनाती हूँ, नूडल्स के जैसा उबाल के और पानी को फेंक के। तो उसमें भी अगर छिलके आते हैं टमाटर के तो बड़ा ख़राब लगता है, मुंह में फंसते हैं, फिर निकालना पड़ता है। बच्चे तो और गुस्सा करते हैं और रोते चिल्लाते हैं, खाना नहीं चाहते हैं। तो इसलिए आप कभी भी टमाटर को कद्दूकस करके अगर डालती हैं तब तब आप डालिए, देखिए आपका ग्रेवी भी अच्छा होगा और इस प्रकार के नूडल्स भी अच्छे होंगे। टिप नंबर फाइव क्या है कि कई ऐसे लोग हैं ना, कई ऐसी लड़कियां हैं, मेरी बहनें हैं कि प्याज जब हम काटते हैं तो हमारे आँखों से बहुत अधिक आंसू आने लगता है, तो हम बहुत परेशान हो जाते हैं और बहुत दर्द होता है, आंखों में जलन होने लगता है। तो आप प्याज को ना कम से कम 10-15 मिनट पहले से ही पानी में डाल के रखें और इस प्रकार से कद्दूकस करके भी आप ग्रेवी बना सकते हैं, क्योंकि हर सब्जी में प्यूरी करके मिक्सी में पीस के सब्जी बनाना उतना अच्छा नहीं लगता, हर आदमी को थोड़ा सा चंक्स जैसा चाहिए। और अगर हम प्याज की पकौड़ी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए तो बारीक चाहिए, तो आप क्या कीजिएगा, इस प्रकार के जो हम छीलने वाला आलू का रखते हैं ना, तो उससे भी आप पतले पतले प्याज के स्लाइस काट सकते हैं और उसके बाद आगे आप पकौड़ी बहुत सुंदर बना सकते हैं, क्योंकि प्याज पतला होता है तो पकौड़ी का टेस्ट डबल हो जाता है और अच्छे से बेसन में हम इसको मैश कर सकते हैं। तो आप भी टीवी देखते देखते कीजिए। टिप नंबर हमारा सिक्स क्या है तो वो भी देख लीजिए। तो हर घर में जिनके यहाँ दूध आता है तो पैकेट्स के दूध से भी आप निकाल सकते हैं, अगर फुल क्रीम लेते हैं तो, या आपके घर दूध आता है ग्वाला दे जाता है तो भी आप देखिए मैं मलाई ऊपर से निकाल के रखते जाती हूँ, फ्रिज में जमा करते जाती हूँ। तो एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डाल के और मलाई डाल के, क्योंकि जब ठंडा हम फ्रिज से निकालते हैं ना तो फिर उसको महनी से महना पड़ता है, दाल घुटनी से, और बहुत हाथों में दर्द होने लगता है, बहुत समय भी लग जाता है, एक टास्क जैसा हो जाता है। एक तो हमारे पास ऐसे ही टाइम बहुत कम रहता है और फिर बैठ जाओ ये करने तो और भी अधिक समय लग जाता है। तो आप मिक्सर ग्राइंडर का हेल्प ले सकते हैं और उसमें थोड़ा सा पानी डाल के आप एक मतलब आधा मिनट एक मिनट ही आप घुमा देंगे ना तो ये मक्खन जो है सेपरेट हो जाता है और पानी हमारा सेपरेट हो जाता है। घंटों का काम मिनटों में हो जाता है। आप एक बार ज़रूर करके देखिएगा। पानी बहुत अधिक मत डालिएगा और जब तक आपका मक्खन एक जगह इकट्ठा ना हो जाए तब तक थोड़ा सा मिक्सर ग्राइंडर को चला दीजिएगा। मतलब एक दो मिनट, एक ही मिनट लगता है, बहुत अधिक नहीं समय लगता है या आधा मिनट ही लगता है तो आपका निकल जाएगा। और मक्खन को आप एक जगह इकट्ठा करते जाइए और घर का ये प्योर हो जाता है, कोई मिलावट नहीं है। बच्चों को हम रोटी पूड़ी पराठा में दे सकते हैं। बहुत सारी महिलाएं मेरी बहनें निकालती होंगी। और देखिए मैं यहाँ घी बना रही हूँ एक जगह डाल के कढ़ाई में। और टिप नंबर सेवन हमारा क्या है, तो देखिए ये जिनके यहाँ हार्ड वाटर आता है ना, बहुत अधिक उसमें आयरन रहता है, तो नल के ऊपर सीमेंट के जैसा हार्ड बैठ जाता है, बहुत देखने में भद्दा लगता है, गंदा लगता है। तो आपको क्या करनी चाहिए, वीकली भी आप कर सकते हैं या वीक में दो बार भी कर सकते हैं, वीकली ही कीजिए। तो इसको हम क्या करेंगे, हार्पिक लेके, ये कोई पेड वीडियो नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं, जिस चीज़ से मुझे आराम मिलता है, आसानी से अपने कार्य करती हूँ, वही चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ कि आप अपने घर के कार्य आसानी से कैसे कर सकते हैं। तो टैप को ना पहले पानी से भिगो लीजिए और एक पुराना स्कॉच ब्राइट लेकर उसकी हेल्प से आप पूरे नल को चारों तरफ से अपने टैप को साफ़ कर लीजिए, मतलब उस पर स्कॉच ब्राइट लगा दीजिए। और एक बात का ध्यान रखनी है, बहुत अधिक देर तक हार्पिक लगा के आपको छोड़नी नहीं है, नहीं तो स्टील की चीज़ें काला पड़ जाती हैं। इस बात का आपको ध्यान रखिएगा। सेम टाइम पानी से धो दीजिएगा, स्टील के चीज़ों पे लगाकर बहुत देर तक ना छोड़ें, नहीं तो दाग हो जाएगा, देखने में ख़राब लगेगा। ठीक है, और सूती कपड़ा से पोंछ दीजिए। टिप नंबर आठ हमारा क्या है, एट क्या है, तो देखिए कभी-कभी नया बर्तन जब हम लेते हैं ना तो इसको निकालते हैं रैपर को, तो ये इसमें बहुत अधिक गम और ग्लू होता है, निकलता नहीं है। तो ये तो मुझे लग रहा है आप लोग को मालूम होगी, ये मेरे बच्चे देखिए अवार्ड पाए थे स्कूल में, तो बहुत दिनों से ये प्लेट में रखी थी। तो देखिए इसको थोड़ा सा आप गर्म कर लेते हैं ना तो ये बड़ा आसानी से ये निकल जाते हैं, ऐसे तो ये निकलते नहीं है। पेपर वाले तो और नहीं निकलते, ये तो पॉलीथीन वाले हैं। जैसे इस कटोरी का देखिए नहीं निकल रहा है, और इसको थोड़ा सावधानी से कीजिएगा क्योंकि बर्तन गर्म हो जाता है, फिर हाथ जलने का भी डर रहता है, रिस्क रहता है। ठीक है। और फिर ये दूसरा वाला प्लेट है, तो मैं सोची अब इसको निकाल ही देती हूँ, यूज करूँगी। बहुत अधिक गर्म हो गया है, देख लीजिए। और आप लोग भी सणसी से पकड़ के, चिमटे से पकड़ के और तब यूज कीजिएगा, तो देखिए कितनी आसानी से निकल जाता है और बर्तन में स्क्रैच भी नहीं आता, सही हो जाता है। तो आप इस प्रकार के सीसी बॉटल का भी रैपर, ये जैसे ना सीजन सॉस का ये बॉटल है, ये बॉटल मैं फेंकती नहीं हूँ, मुझे बहुत इसमें मसाला वगैरह जब रखती हूँ ना तो ख़राब नहीं होते, बहुत अच्छे और मजबूत भी रहते हैं। तो इसमें लगा हुआ था लेकिन मैं निकाल दी, बहुत गलती की, आप लोग को दिखाई रहती और निकलता नहीं है। जैसे कि ये सॉस के बॉटल से नहीं निकल रहा है, उस ठीक उसी प्रकार से इस पर भी लेबल लगा रहता है और निकलता नहीं है। तो उस रैपर को निकालने के लिए आपको सीसी को भी ना गरम करके और फिर आपको निकालनी चाहिए। ठीक है, तो आपका साफ़ भी हो जाएगा और बहुत ईजिली निकल सकता है और आप उसमें मसाला वगैरह आराम से स्टोर कर सकती हैं, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा। इस बात का आपको ध्यान रखनी चाहिए। टिप नंबर हमारा नाइन क्या है, ये भी बॉटल को ही लेकर है। तो देखिए ऐसे हमारे पास जैम के जो बॉटल होते हैं ना, इसके ऊपर का रैपर हम बहुत आसानी से निकाल लेते हैं क्योंकि वो प्लास्टिक के लगे होते हैं, तो सीजर से कट करके निकाल देते हैं। तो जब इसको हम धो लेते हैं, सुखा लेते हैं, जब जैम का बॉटल बहुत कामयाब होता है कुछ भी मसाला वगैरह रखने के लिए या सॉस के बॉटल, तो इसको हम कट करके मान लीजिए इसमें हम मसाला भर रहे हैं, सुखा के धूप में अच्छे से, फिर आप इसमें कोई भी मसाला मिर्च भर सकते हैं।
और उसके आगे जो पैकेट है इसको हमें फेंकनी नहीं है, इसको हमें कैसे यूज करनी है वो भी देख लीजिए। तो इसको हम पहले सीजर की सहायता से अच्छे से जो इस पे मसाले का नाम लिखा है इस पैकेट के ऊपर, उसको हम अच्छे से कट कर लेंगे और कट करके इस बॉटल में हम रख देंगे। क्यों रखेंगे कि हम कई प्रकार के मसाला रखते हैं ना, जैसे सब्जी मसाला हो गया, बिरयानी मसाला हो गया, छोले मसाला हो गया, सब एक जैसे ही दिखते हैं, भले ही वो हम लोग को दिख जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम पहचान जाए कि कौन सा मसाला क्या है। और कभी हस्बैंड लोग बनाए या कोई बाहर का आदमी है तो उनके लिए भी दिक्कत होता है। तो आप इस प्रकार का लेबल आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है, उस पैकेट को ही काट के अगर लगा देते हैं तो कोई भी आपके किचन में जाएगा ना तो आसानी से उसको हर चीज़ मिल जाएगी कि कौन सा मसाला क्या है। टिप नंबर टेन क्या है तो वो भी देख लीजिए। जब हम फरे वगैरह या इडली बनाते हैं, कोई भी स्टीम वाली चीज़ें बनाते हैं, तो कई ऐसे लोग हैं ना, लड़कियां वगैरह, कि उनको पता नहीं चलता है कि ये बना है कि नहीं बना, या केक वगैरह, तो आप चाकू की सहायता से आप चेकआउट कर सकते हैं, चाकू जब साफ़ है तो। और ये टिप नंबर हमारा इलेवन क्या है कि देखिए हमारे घर में बच्चों के ना पुराने बहुत सारे टी शर्ट पड़े हुए रहते हैं, तो हम सोचते हैं कि इसका क्या करें, क्या यूज करें ना करें। तो देखिए इससे बहुत कुछ आप बना सकते हैं, ऐसे ज़रूरतमंद को आप दे भी सकते हैं जिनको ज़रूरत है। तो खाली बैठने से अच्छा कि चलो घर के कोई मतलब ज़रूरत वाली चीज़ें हम बना लें। तो इसको हम कट कर लेंगे चारों तरफ से और सीजर के हेल्प से, और काटने के बाद इसको हम किचन के लिए इस्तेमाल करने वाले चीज़ें बना सकते हैं। और ये रुखड़ा वाला थोड़ा सा टी शर्ट बहुत अच्छा होता है, जो एकदम प्लेन और चिकना वाला लेते हैं तो ग्रीसी जैसा हो जाता है, लेकिन ऐसा रुखड़ा वाला ना पोंछने के लिए किचन में किचन टावल के रूप में हम यूज कर सकते हैं। और इसके कॉर्नर जो है एजेस हैं, इसको आप चाहें तो आराम से पीको कर सकते हैं, इस पे मशीन चला सकते हैं। और ये आपके दो टावल किचन के लिए इतने खूबसूरत बनकर तैयार हो जाएंगे। तो आप चाहें तो जो फेंकने वाली चीज़ें हैं इनसे भी आप कितनी सुंदर चीज़ बना सकते हैं। तो टिप नंबर ट्वेल्व क्या है, तो ये क्या है कि देखिए जब हम मीठे चीज़ रात में आप लोग बोलते हैं दीदी हम रोटी कैसे ढकें, हम ये ऐसे मतलब हमारे घर में चींटी आ जाते हैं, कॉकरोच आ जाते हैं, तो उनके लिए बता दूं कि आप अपने घर में इस प्रकार का ना, इसको हीट का ही है लेकिन इसको लक्ष्मण रेखा भी बोलते हैं। तो आप कोई भी चीज़ ढके तो अपने किचन में इसको रखें और ऐसे लक्ष्मण रेखा जैसा बना दे कि अंदर चींटी कॉकरोच कुछ ना जाए और आपका खाना या कोई भी चीज़ सुरक्षित रहे। भोजन वगैरह रात में जब आप ढकती हैं तो, या शुगर में घी के डब्बे में भी आप लगा कर रख सकती हैं। ये कोई पेड वीडियो नहीं है, ये भी आपको बता दूं। ये सब चीज़ें मैं दिखाती हूँ तो फिर लगता है कि आप लोगों को लगेगा कि ये कंपनी का है, तो जो मैं यूज करती हूँ वही आपको दिखा रही हूँ। और देखिए ये शुगर के शक्कर के डिब्बे पर भी मैं लगा देती हूँ, क्योंकि गर्मी के दिनों में ना सच में चींटियाँ बहुत अधिक निकलती हैं और आ जाती हैं। और आप लोग के कमेंट्स भी आते हैं कि दीदी बहुत अधिक चींटी है तो क्या करें, तो ये हीट का आप इस्तेमाल कर सकती हैं, आपके भोजन में बिल्कुल चींटी नहीं जाएगी या और भी चीज़ों में, तेल में, घी में आप इसी प्रकार से घेरा बनाकर उसमें रख सकती हैं। लक्ष्मण रेखा को वो लोग पार नहीं करती हैं, ठीक है। टिप नंबर हमारा थर्टीन क्या है, तो देखिए इस प्रकार के बॉक्स हमें ऑनलाइन वगैरह से मिल जाते हैं। कुछ भी हम मंगाते हैं तो बहुत सारे बॉक्स हमारे घर में हो जाते हैं, तो आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं। रीयूज कैसे करेंगे, एक अपने बच्चे का छोटा टी शर्ट जो छोटा हो जाता है, पुराना हो जाता है, वैसा टी शर्ट आप लेके इसको बॉक्स जैसा आप बना सकती हैं। और इसमें जितने भी घर के छोटे-छोटे टावेल हैं किचन के, वो सब टावेल आप इसमें अरेंज करके एकदम सुंदर से रख सकती हैं। डब्बा भी यूज में आ गया और देखने में भी ये बहुत अधिक खूबसूरत लगता है। और बच्चे के एक टी शर्ट से इतना सुंदर चीज़ है जो कि बिना काम का हो जाता है, बिना यूज का, क्योंकि बच्चे बड़े होते हैं वैसे वैसे उनके ड्रेस जो है, टी शर्ट जो है छोटे होते चले जाते हैं। तो देखिए देखने में कितना सुंदर लग रहा है। टिप नंबर फोर्टीन क्या है, तो ये भी उसी प्रकार का है कि देखिए ये रसगुल्ले का गुलाब जामुन का डब्बा तो हर आदमी के घर में रहता है, तो आप चाहे तो इसके बॉटम को ना पेंट से या नेल पॉलिश से पेंट कर सकते हैं। और इस प्रकार के ना लेस वाले कपड़ा लेके ऐसे सुंदर डिजाइन वाले आप ऐसे, मैं ग्लू नहीं लगाई हूँ अभी मेरे पास नहीं था, आप चाहे तो लगाकर वैसे भी बना सकते हैं। नहीं तो अगर आपके घर में पुराना सॉक्स है तो उसको भी आप यूज कर सकते हैं और इसे डिब्बे को कवर कर सकते हैं। और कुछ भी इसमें स्टेशनरी आइटम हो या जो ही चीज़ आपको लगे कि हम इसमें रख सकते हैं और यूज कर सकते हैं तो आप रख सकते हैं। छोटे-छोटे हैंकी वगैरह किचन के आप इसमें रख कर बंद कर सकते हैं और देखिए देखने में भी सुंदर हो जाता है और भी सुंदर सॉक्स वगैरह से आप कर सकते हैं। तो यहीं तक का था आज का हमारा वीडियो, आशा करती हूँ आपको पसंद आएगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे।